नमस्कार दोस्तों, Dadhimati Sanskrit Education में आपका स्वागत है। दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप अच्छे होंगे और आपका स्वास्थ्य बिल्कुल जैसा कि हम सबके लिए प्रार्थना करते हैं, हमारे घर वाले चाहते हैं, हमारा समाज चाहता है, बिल्कुल आप स्वस्थ होंगे ऐसी मैं कामना करता हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो को बनाने का सिर्फ इतना सा उद्देश्य है कि एक सोशल मीडिया के ज़रिए ही सही हम ये जान सकें कि आज का ये वीडियो कितना महत्वपूर्ण है और क्यों महत्वपूर्ण है। आशा कर, करूँगा कि आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें, छोटा सा वीडियो रहेगा। तो दोस्तों, आज 21 मार्च 2020 है और कल 22 मार्च 2020 रविवार के दिन जो सरकार ने ऐलान किया है, हमें उसमें बढ़ चढ़ कर के हिस्सा लेना है, यानी कि हमें राष्ट्रभक्ति दिखाने का एक सुअवसर प्राप्त हुआ है। दोस्तों, जब हम हमारे घरों में 14-15 घंटे के लिए जब हम रहेंगे तो ये जो संपूर्ण घटनाक्रम होगा 15 घंटे का, इसमें जो कोरोना वायरस का जो एक चेन सिस्टम है, हम उस चेन को तोड़ने में सफल होंगे। दोस्तों, यही एक तरीका है राष्ट्रभक्ति दिखाने का, अपने आप को राष्ट्र के प्रति समर्पित करने का। यहाँ पर हमें जयकारे नहीं लगाने हैं, यहाँ पर हमें बंदूक लेकर के किसी बॉर्डर पे नहीं जाना है। हमें केवल इतना सा करना है कि हम हमारे घरों में रहें, अपने परिवार के बीच रहें और हम ऐसे स्थानों पर बिल्कुल भी ना जाएं, हम हमारे घर को छोड़ कर के कहीं भी ना जाएं, ताकि जो सरकार ने एक जो कदम उठाया है कि इस कोरोना जो महामारी है, इस वायरस से हम कैसे लड़ सकें। यदि हम हमारे घरों से बाहर नहीं जाएंगे तो निश्चित तौर से हम इस चैन सिस्टम को तोड़ने में सफल होंगे और पूरा भारत इस कल के बारे में, यदि हम ऐसा करने में सफल हुए, यदि हम ऐसा करने में आ, हमारा दायित्व जो है उसको निर्वहन करने में आ, सफल हुए, तो निश्चित तौर से कल का दिन स्वर्ण अक्षरों में भारतवर्ष के इतिहास में लिखा जाएगा। ऐसे बहुत सारे अवसर आए हैं अब से पहले जिसमें पूरे भारत ने एकता दिखाई है। कल हमें हमारे राष्ट्र के प्रति ये जो दायित्व है, ये जो कर्तव्य है, राष्ट्रभक्ति से ओतप्रोत जो कर्तव्य है, हमें इसको निभाना है। और हम, हम सभी यही आशा करते हैं कि आप सब जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ये संदेश सब तक पहुंचाएं कि कल सुबह सुबह से ही समय कोई नहीं देखे, सुबह यानी कि पूरा रविवार और पूरी रात हम घरों में ही रहें। यदि ज़्यादा ही आवश्यक हो तो ही हम एक दूसरे से मिलें अथवा कहीं जाएं। अब कई बार ऐसा भी होता है कि जैसे ग्रामीण क्षेत्रों में इसका प्रभाव नगण्य है, ऐसा माना जा सकता है, क्योंकि अभी इस तरीके के राजस्थान में या कहीं उत्तरी भारत में इस प्रकार के केस बहुत कम प्राप्त हुए हैं।
ऐसी स्थिति में हमें क्या करना है, कहाँ जाना है, ये हमारे विवेक के ऊपर निर्भर करता है। यदि किसान इस समय यदि खेतों में नहीं जाएगा तो उसका काम कैसे चलेगा, हो सकता है। तो इसके लिए वो थोड़ी दूरी बना करके रख सकते हैं और इस कर्तव्य का हम भलीभांति पालन करें और एक दिन के लिए यदि हम घर पे रुकें तो ये सबसे उत्तम होगा। हम राष्ट्र के प्रति अपनी जो निष्ठा है उसको निभाने में सक्षम होंगे। अन्नदाता ही सर्व सर्वा है, इस, इस बात में कोई संदेह नहीं है। लेकिन यदि हम एक दिन के लिए इसको थोड़ा सा इग्नोर करें, टालें, तो ये सबसे बेहतर होगा। अब सोशल मीडिया पे विभिन्न प्रकार की जो खबरें आ रही है, कोई अलग अलग तरीके की दवाएँ बता रहा है, कोई अलग अलग तरीके के नुस्खे बता रहा है, हमें सावधान रह कर के उन नुस्खों का पालन करना है, यानी कि हमें अफवाहों पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है। सरकार के अगले कदम का, सरकार के अगले ऐलान का हमें धैर्य से इंतज़ार करना चाहिए, प्रतीक्षा करनी चाहिए कि हमें अगले आने वाले दिनों में इससे हम कैसे लड़ें, क्या करें। यदि कोई इस प्रकार का संदिग्ध है तो आप उसकी सूचना दें, उसको डॉक्टर के पास दिखाएं। और यदि जुकाम, खांसी इस प्रकार की कोई किसी को बीमारी होती है, वो नॉर्मल भी हो सकती है, तो एक बार अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर लें। और कल के दिन यदि इस प्रकार की कोई होती है तो आप फ़ोन से संपर्क करें और फ़ोन से संपर्क करके ही भी आप उसका, उसकी इलाज कर सकते हैं। और यदि कोई ज़्यादा संदिग्ध पाया जाता है या ज़्यादा अवस्था में इस प्रकार की खांसी या बुखार, कोई भी जो ऐसी चीज़ जो हमें थोड़े अलग तरीके की दिखाई देती है, तो उसके लिए आप डॉक्टर से संपर्क ज़रूर करें। लेकिन कल का दिन विशेष है कि हम इस चेन सिस्टम को तोड़ें और कल का दिन जो है भारतवर्ष के इतिहास में स्वर्ण अक्षरों में लिखें, जो कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 20 तारीख को रात को 8 बजे आकर के जो हमें बात बताई, हमें उसका पालन करें और पूरे विश्व को ये दिखाएं कि भारत जो है वो कुछ भी करने में सक्षम है, भारत पीछे हटने वाला नहीं है और इस महामारी से हम बहुत जल्द उभर जाएंगे, ऐसी मैं कामना करता हूँ। एक बार पुनः आप सबको आपका जो दिन है वो मंगलमय हो, आप सब स्वस्थ हों, सुखी हों और इस महामारी से हम बहुत जल्द निकलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।